हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल the study scan में। आज की वीडियो Maths की, जिसमें हम एक मेथड यानी कि क्वेश्चंस को सॉल्व करने का एक बेहद बढ़िया सा मेथड, जिसका नाम है आपका क्या, elimination method. आज हम इस मेथड को जानते हैं और इसके क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, इसे शुरू करने से पहले मैं एक बात और कहना चाहूंगा, हो सकता है आपके क्वेश्चंस में ये elimination method के जो क्वेश्चंस हैं वो आपको डायरेक्ट ना पूछे जाएं, यानी आपके एग्जाम में इसके डायरेक्ट क्वेश्चन ना भी आए, लेकिन ये मेथड आपके दूसरे क्वेश्चंस को, मान लीजिए कि मैं एक इक्वेशन लिख दूं x plus y equals to five और एक और वैल्यू में लिख दूं क्या, x minus y equals to one, इस तरीके से लिख दिया। अब हमसे कहा जाए कि इसको elimination method से सॉल्व करना है, तो देखिए समझिएगा, elimination से मेथड से सॉल्व करने का मतलब यह है कि आपको इन दोनों वेरिएबल में से जो आपके x और y, x और y दे रखे हैं, इनमें से किसी एक वेरिएबल को पहले रिमूव करना होगा, यानी काटना होगा। अब ये चीज आपको खुद देखना है कि अगर क्वेश्चन में आपको लास्ट में आंसर y का चाहिए तो आप x को पहले काट दीजिए, या आपको x का चाहिए तो आप y को पहले रिमूव कर दीजिए। और ये चीज डिपेंड करती है उसकी न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल वैल्यू पर, यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट कि आपकी रिएक्ट इक्वेशंस में जो x और y दे रखे हैं वो न्यूमेरिकली इक्वल होने चाहिए। यहां पे जो मैंने लिखा है इसमें ये न्यूमेरिकली इक्वल है, यानी x भी आपका एक है, x भी एक है, y भी एक है और ये भी आपका एक है। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो देखिए यहां पे हमें इनवर्स साइन लगाने की भी जरूरत नहीं होगी क्योंकि ऑलरेडी पॉजिटिव निगेटिव लगे हुए हैं। अब y को कैंसिल करेंगे तो x और x आपका 2x हो गया, ओके, 5 और 1 इनको ऐड किया, यह आ गया 6, 2 से ये कट गया 3 टाइम पे, x की वैल्यू आ गई 3। ओके, अब x की 3 आ गई तो आप इक्वेशन 1 में पुट करेंगे तो ये हो गया आपका 3 plus y equals to five. अब 3 को इधर भेजा तो y की वैल्यू आ गई आपकी कितनी, 2। इस तरीके से चलिए देखते हैं इसका सेकंड क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा सेकंड क्वेश्चन। दे रखा है हमें क्या, three x minus five y equals to four and nine x minus two y equals to seven. अब देखिए जैसा कि मैंने कहा था कि क्वेश्चन में आपको x और y यानी जो वेरिएबल्स हैं उनकी न्यूमेरिकल वैल्यू को इक्वल करना है। अब अगर मैं यहां देखूं तो न्यूमेरिकल वैल्यू इसकी 3, इसकी 9, इसकी 5, इसकी 2, आपस में ना y इक्वल है ना x इक्वल है। तो अब ये देखिए कि किसको इक्वल करना ज्यादा आसान होगा। जैसा कि मैंने अभी कहा था कि या तो आप अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कि भाई मुझे y की वैल्यू पहले चाहिए तो x को पहले काट दीजिए, और अगर ऐसी कंडीशंस नहीं है तो जिसको इक्वल करना ज्यादा आसान हो आप उसे इक्वल कर दीजिए। ये आपकी इक्वेशन 1, इक्वेशन 2। हमने क्या किया, मल्टीप्लाई the equation 1 by, अब देखिए यहां 3x से 9x बनाना है, यानी कि 3 की मल्टीप्लाई 3 से की जाए तो 9x बन जाएगा। Multi-, multiply the equation 1 by 3 किया तो देखिए अब जब 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो गया आपका 3x माइनस का 5y इक्वल्स टू 4 इंटू 3 ऐसे, यानी आपको सिर्फ x से मल्टीप्लाई नहीं करनी होगी, पूरी इक्वेशन से मल्टीप्लाई करनी है। तो ये हो गया आपका 9x minus fifteen y equals to 12, आपकी इक्वेशन नंबर 3 हो गई, न्यूमेरिकली इक्वल हो गई। अब equation number by equation 2 and 3, इन दोनों इक्वेशन को साथ में लिखा तो देखिए ये आपकी nine x minus two y equals to seven I, third nine x minus fifteen y equals to twelve y. अब इनको देखिए सॉल्व करते हैं, तो जब इनको सॉल्व करेंगे आपको अब दूसरी चीज कि इनके इनवर्स साइन का ध्यान रखना है। ये दोनों पॉजिटिव हैं, आप इसको यहां पे निगेटिव लगाइए, ये निगेटिव है आपने यहां पे पॉजिटिव, ये निगेटिव है आपने यहां पे क्या, आ, पॉजिटिव है यहां पे निगेटिव लगाया। बेसिकली आपको करना क्या है, जो इक्वेशन आपकी नीचे लिखी हुई है आपको उसके इनवर्स साइन लगाने हैं, यानी कि अगर पॉजिटिव 9x है तो नीचे माइनस लगा दीजिए, और अगर निगेटिव 9x होता तो आप यहां पे पॉजिटिव कर देते, ताकि ये दोनों अपोजिट साइन के बन जाएं। अब ये कैंसिल हो गया, ठीक है, 2y और ये पॉजिटिव 15y, तो देखिए 15 में से 2 को माइनस किया क्योंकि प्लस माइनस माइनस होगा, 15 में से 2 गया, ये हो गया आपका 13y, और पॉजिटिव आएगा क्योंकि प्लस का नंबर बड़ा है। आगे बढ़ते हैं तो देखिए 12 और 7, अब 12 में से 7 गया तो ये आपका 5 आएगा क्योंकि ये प्लस ये माइनस प्लस माइनस माइनस हो गए, साथ में 12 बड़ा भी है तो निगेटिव आएगा, यानी कि y की वैल्यू आपकी आ गई कितनी, माइनस फाइव अपॉन थर्टीन, ये आ गई y की वैल्यू। अब अगर इस y की वैल्यू को हम इक्वेशन 1 में, 2 में या 3 में किसी में भी पुट करेंगे आपको x की वैल्यू मिल जाएगी, यानी कि इसमें कोई आपकी कंडीशन नहीं होगी कि आप किस इक्वेशन में पुट करेंगे तभी आंसर आएगा, आप किसी में भी करिए। तो देखिए फर्स्ट इक्वेशन में करते हैं, जबकि फर्स्ट इक्वेशन का तो हमने यहाँ पे यूज भी नहीं किया था, फिर भी हम पुट करते हैं। तो देखिए क्या ये हो गया आपका कितना, three x minus five y equals to four, y की वैल्यू आपकी माइनस फाइव अपॉन थर्टीन। तो देखिए three x minus five into minus five upon thirteen, यानी y की जगह पे हमने वैल्यू रख दी, इक्वल्स टू 4 हो गया। थ्री एक्स आपका ऐसे ही रहा, minus five into minus five यानी प्लस का twenty five upon thirteen equals to four, इसको इधर भेजा तो three x equals to four minus twenty five upon thirteen, यहां पे 1 जो कुछ नहीं होता उसका 1 होता है। अब इनका एलसीएम लिया तो देखिए एलसीएम आया आपका 13, 1 से 13 किया 13 टाइम पे, और 13 की 4 से मल्टीप्लाई की तो तेरा 13 फोर था 52, ये हो गया माइनस का 25 ऐसे। अब माइनस किया तो three x equals to twelve five seven four two two upon thirteen ये आ गया। अब x की वैल्यू निकालेंगे तो ट्वेंटी सेवन अपॉन थर्टीन तो था ही था, अब थ्री भी इंटू में था तो डिवीजन में हो गया, यानी यहां पे आ गया थ्री, थ्री से ट्वेंटी सेवन गया आपका नाइन टाइम पे, तो यानी कि वैल्यू बन गई हमारी कितनी, नाइन अपॉन थर्टीन। एक्स की वैल्यू ये रही आपके सामने। तो ये था हमारा आज का elimination method का सॉल्यूशन। आपको ये वीडियो कैसी लगी, मेथड कैसा लगा, क्वेश्चंस कैसे लगे, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए चलते हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।